हेलो दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों हमने पिछले वीडियो में बाल्यावस्था शैशवावस्था के बारे में विस्तृत रूप से बेहद आसान ट्रिक के साथ पढ़ा है। दोस्तों अब हम लेते हैं किशोरावस्था, जो 13 से 19 वर्ष के बीच की होती है। दोस्तों कुछ किताबों में इसे 12 से 18 वर्ष के बीच में भी कहा गया है, लेकिन दोस्तों अगर हम इंग्लिश में गिनती बोले तो दोस्तों 19 टीनेज इसे बोलते हैं। दोस्तों किशोरावस्था को हम बोलते हैं टीनेज, और जब तक हम 19 तक गिनती बोलते हैं तो दोस्तों इसमें आता है टीन, 19। और दोस्तों जैसे ही हम 20 बोलते हैं उसमें नहीं आता टीन। तो दोस्तों इस कारण इसे आप याद रखने की यह दोस्तों एक ट्रिक थी कि ये 13 से 19 वर्ष इसकी सही आयु है। दोस्तों Adolescence इसका मीनिंग होता है परिपक्वता की ओर। दोस्तों इस अवस्था, यह अवस्था बाल्यावस्था के बाद की अवस्था है, तो इसीलिए इसे दोस्तों परिपक्वता की ओर की अवस्था कहा जाता है। और किशोरावस्था के बाद की अवस्था होती है प्रौढ़ावस्था। दोस्तों इसे अन्य नामों से भी पुकारा जाता है जो एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। आंधी तूफान की अवस्था, यह कहा था स्टेनली हॉल ने। दोस्तों इस अवस्था के अंदर बालक के विचारों में आंधी तूफान, दोस्तों उसके विचार बड़े ही उग्र हो जाते हैं और उसके जीवन में एक तरह से तूफान आ जाता है। अब दोस्तों इसे हम कैसे याद रखें, तो देखिए दोस्तों स्टेनली मतलब इसको आप याद रख सकते हो स्टार्ट, और स्टार्ट क्या होते हैं, आंधी और तूफान स्टार्ट हो जाते हैं। अगला है दोस्तों जीवन का कठिन काल। इस अवस्था को जीवन का कठिन काल कहते हैं क्योंकि दोस्तों बालक तरह तरह की शारीरिक और मानसिक कठिनाइयों से गुजरता है, जिसको वह अपने विचार को किसी के सामने उजागर भी नहीं करता और मन ही मन चिंताग्रस्त रहता है। यह कहा था दोस्तों किलपैट्रिक ने। अब दोस्तों देखिए यहाँ किल मतलब मारना, और किसी को मारना क्या होता है दोस्तों, कठिन। हर किसी के बस की बात नहीं होती किसी को मारना, किल करना। तो दोस्तों ये याद रखने की ट्रिक थी। इसे दोस्तों पतझड़ ऋतु भी कहते हैं। इसके अंदर दोस्तों मान लीजिए बालक है जो प्यार व्यार के चक्कर में पड़ता है, अगर दोस्तों उसे अपना प्यार मिल जाए तो बसंत ऋतु बन जाती है, नहीं तो उसकी पतझड़ ऋतु हो जाती है। दोस्तों इसी अवस्था को बसंत ऋतु भी कहते हैं। उसके जीवन में खुशियां भी आ सकती है तो दुख भी आ सकते हैं। तनाव की अवस्था, इस अवस्था में दोस्तों बालक तनावग्रस्त रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा मानसिक तनाव में वो हमेशा चिंतित रहता है। दोस्तों उसे तरह तरह की परेशानियां सताती है जिसे वह अपने घर वालों को भी नहीं बताता, अर्थात तनावग्रस्त रहता है। दुखों की अवस्था, बालक है जो दुख में रहता है, तरह तरह के दुख आते रहते हैं, तरह तरह की चिंताएं होती रहती है।
मूर्त व अमूर्त चिंतन की अवस्था। दोस्तों इस अवस्था में बालक मूर्त चिंतन भी कर सकता है, वो चीज़ अगर उसके सामने उपस्थित है तो उसके बारे में भी बता सकता है, अगर नहीं है उपस्थित, अगर उसे कल्पना करनी है तो बालक कल्पना भी कर सकता है। समस्याओं की आयु। दोस्तों इस अवस्था में बालक में बालक के सामने तरह तरह की समस्याएं आती है, इसलिए समस्या की आयु भी कहते हैं। जीवन का स्वर्ण काल। यह दोस्तों जीवन का स्वर्ण काल होता है, क्योंकि दोस्तों मान लीजिए अगर बालक पढ़ लिख कर जॉब लग गया हो तो दोस्तों एक तरह से, और फिर उसकी शादी हो गई हो और उसे जो मनचाहा प्यार मिल गया, तो एक तरह से दोस्तों उसके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ बढ़ जाती है, उसे कहते हैं स्वर्ण काल। अपराध प्रवृत्ति का काल। दोस्तों जो अपराध मनोविज्ञान के जनक है सीजर लेम्ब्रासो, उन्होंने कहा कि यह अपराध प्रवृत्ति का काल है। और दोस्तों उन्होंने यह तक कह दिया कि 90% जो किशोर होते हैं वो किशोरावस्था के अंदर ही पहला अपराध करते हैं। जो बालक होते हैं वो किशोरावस्था के अंदर अपना पहला अपराध करते हैं, यह कह दिया दोस्तों सीजर लेम्ब्रासो ने। अपराध प्रवृत्ति का नाजुक समय, यह कहा दोस्तों वैलेंटाइन ने। वैलेंटाइन ने कहा कि बालक इस अवस्था में अपराध करता है। तो दोस्तों इसको हम कैसे याद रखें? दोस्तों वैलेंटाइन डे आता है और वैलेंटाइन डे के दिन लड़का लड़की को गिफ्ट देने का प्रयास करता है, और क्योंकि दोस्तों किशोरावस्था है तो बालक बेरोजगार रहता है, तो गिफ्ट देने के लिए उसके पास पैसे नहीं रहते, तो दोस्तों वो अपराध की प्रवृत्ति अपनाता है, कहीं से चोरी करता है, तो चोरी करना क्या हो गया अपराध। तो दोस्तों इसे हम ऐसे याद रख सकते हैं। अगली है दोस्तों बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर बढ़ना ही किशोर किशोरावस्था है, यह कहा था दोस्तों जरसील्ड ने। जरसील्ड ने क्या कहा? बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर बढ़ना ही किशोरावस्था है। किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, यह कहा था दोस्तों रोस ने। किशोर वर्तमान की शक्ति और भविष्य की आशा है, यह कहा था दोस्तों क्रो एंड क्रो ने। अब दोस्तों इसे हम कैसे याद रखें? तो दोस्तों जब बालक जन्म ले लेता है और किशोरावस्था के अंदर आ जाता है तो जो हमारे बड़े बुजुर्ग लोग होते हैं वो हमेशा उन्हें यही कहते हैं, करो करो करो, तुम ही हमारी वर्तमान के भविष्य हो। तो दोस्तों ये याद रखने की एक ट्रिक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अपनी ट्रिक बनाना चाहो तो आप अपनी भी बना सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए। अगले वीडियो में हम दोस्तों किशोरावस्थाओं की विशेषताओं के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद दोस्तों।